Haryana at 9 PM news channel में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से अपडेट। थप्पड़ वाली वीडियो ने कराई टिकटॉक स्टार सोनाली की बिग बॉस चौदह में एंट्री। Haryana की तेज तर्रार महिला भाजपा नेता Sonali Phogat reality show Bigg Boss चौदह में पहुँच गई हैं। उनकी एंट्री वाइल्ड कार्ड से हुई है। आपको बता दें कि सोनाली फोगाट हिसार मार्केट कमेटी के सचिव की चप्पलों से पिटाई करने को लेकर खासी चर्चित रही हैं। इस वीडियो के चलते सोनाली फोगाट की एंट्री बिग बॉस में हुई है। सोनाली फोगाट की गिनती Haryana के दमदार भाजपा नेताओं में होती है। उन्होंने कुछ फ़िल्मों और धारावाहिकों में भी काम किया है। बता दें कि सोनाली फोगाट बिग बॉस चौदह में भाग लेने वाली Haryana की दूसरी महिला हैं। इससे पहले बिग बॉस ग्यारह में हरियाणवी डांसर सपना चौधरी अपना जलवा दिखा चुकी हैं। खेलो इंडिया के खिलाड़ियों के लिए चयन प्रक्रिया अट्ठाईस उनतीस को। Pratap sports school Kharkhuda principal Dharm Prakash Dahiya ने बताया कि पहले भारतीय खेल प्राधिकरण के मार्गदर्शन में खेलों के विकास हेतु कुश्ती, कबड्डी, जूडो, बॉक्सिंग एवं वुशु के खिलाड़ियों को प्रशिक्षण दिया जाता था। अब इस स्कीम को बदलकर भारत सरकार द्वारा प्रताप स्कूल खरखोदा में नई स्कीम आरंभ की गई है, जिसमें मिनी खेलो इंडिया स्कीम के तहत कुश्ती, कबड्डी, जूडो, बॉक्सिंग एवं वुशु में प्रत्येक खेल को खेल के पंद्रह लड़की व पंद्रह लड़के खिलाड़ियों का चयन अट्ठाईस व उनतीस दिसंबर 2020 को होना है। इसके लिए 10 से 18 वर्ष खिलाड़ियों की आयु सीमा रहेगी। जिला स्तर या उससे ऊपर पदक प्राप्त खिलाड़ियों को प्राथमिकता दी जाएगी। चयन प्रक्रिया प्रातः नौ बजे 28 दिसंबर 2020 से आरंभ हो जाएगी। इच्छुक खिलाड़ी दो passport size photo, Aadhaar card, IUM खेल के वास्तविक प्रमाण पत्र एवं साथ में दो दो फ़ोटो प्रति प्रत्येक अपने साथ लेकर आएँ। चयन प्रक्रिया में प्रमाण पत्रों के साथ साथ शारीरिक योग्यता के टेस्ट भी लिए जाएँगे। तीन दिन तक लगातार बैंक रहेंगे बंद। फटाफट निपटा ले काम, देखिए छुट्टियों का शेड्यूल। साल के इस आखिरी महीने के अंत में अगर आप अपने बैंक से संबंधी कुछ ज़रूरी काम निपटाने के बारे में सोच रही हैं तो यह काम आप जल्दी से निपटा लें। दिसंबर के आखिरी हफ़्ते में 25, 26 और 27 दिसंबर को बैंक तीन दिनों के लिए बंद रहेंगे। इस हफ़्ते बैंकों में लगातार तीन दिन की छुट्टी होगी। 25 दिसंबर शुक्रवार को क्रिसमस का त्यौहार होने के चलते राष्ट्रीय अवकाश रहेगा। 26 दिसंबर को महीना का चौथा शनिवार पड़ रहा है, इसके चलते बैंक बंद रहेंगे। इसके बाद 27 दिसंबर रविवार को साप्ताहिक अवकाश है, जिसके चलते बैंक बंद रहेंगे। इसके चलते इस दिन बैंकों में छुट्टी रहेगी। आपको बता दें कि बैंक हर महीने के दूसरे और चौथे शनिवार को बंद रहते हैं। लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Haryana at 9 PM news channel. नमस्कार।